हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. तो जी कैसे हो आप लोग? उम्मीद है कि ठीक ठाक होंगे आप सभी और आप लोगों की दुआओं की वजह से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो जी आज का मॉर्निंग स्टार्ट होती है कबूतर से। तो मैंने कबूतर को दाना दी थी और फ्रेश फ्रेश होके मैं ब्रेकफास्ट डायरेक्ट बनाने लगी। चाय तो पहले पीती हूँ और फिर बाद में ब्रेकफास्ट मैं बनाती हूँ, बट आज मैं डायरेक्ट ब्रेकफास्ट ही बना रही हूँ। और इस तरह से मैं ब्रेड को रख देती हूँ और पैक करके, और जो साइड की वो ब्रेड होती है ना वो मैं रख देती हूँ एक पैकेट में बना के, क्योंकि उसी साइड की जो ब्रेड होती है ना वो खाती नहीं है तो मैं वेस्ट नहीं करती और स्नोई भी खाती नहीं है और जो कबूतर है वो भी नहीं खाती है, तो मैं ना जब बाहर जाती हूँ डॉगी को दे देती हूँ। तो यहाँ पे ना मैं इसीलिए डायरेक्ट नाश्ता बना रही हूँ क्योंकि वैसी को मेडिसिन लेनी है तो इसी वजह से। तो यहाँ पे मैं बटर लगा दी ब्रेड के ऊपर और वो वही जैम जो मैं बनाई थी स्ट्रॉबेरी जैम, और इसमें ना शुगर बहुत कम डाली हूँ, इसी वजह से बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी है। देख सकते हो आप लोग, देखने में भी अच्छी लग रही है और टेस्ट भी वो स्ट्रॉबेरी का एक अलग सी टेस्ट होती है ना शावर वाली, वो टेस्ट भी बरकरार है इसमें। तो मैं ब्लैक टी भी बना ली उसी के लिए। इसे नाश्ता देने के बाद मैं अपने लिए टी बनाई और मतलब टी एक साथ ही बनाई थी, तो अपना टी मैं बैठ के सोफे पे पीने लगी। फिर बाद का काम सोच भी रही हूँ क्या करनी है क्या नहीं। और मेरी आवाज़ आप लोगों को डिफरेंट लग सकती है क्योंकि मुझे गाइस ज़ुकाम है, तो इसी वजह से। तो फिर मेडिसिन देने लगी मैं उसी को। और यहाँ पे मैं एक एलर्जी की टैबलेट दे रही हूँ और एक पैरासीटामोल, क्योंकि थोड़ी बहुत फीवर जैसी लग रही थी तो इसी वजह से। और खांसी के लिए मैं वो कफ सिरप भी दूँगी। तो खांसी ना भयानक जैसे बोलती है उस तरह की खांसी आ गई इसकी, बहुत ही ज़्यादा। तो आप लोग दुआ करें मेरी बच्ची जल्द से जल्द ठीक हो जाए। और यहाँ पर ना मैं नाश्ते के बाद वो गुआवा चाट बनाने लगी फिर से, क्योंकि आजकल गुआवा बहुत ज़्यादा आ रही है हमारे घर में और हम खा भी रही है। तो मेरी वाली चाट बना रही हूँ मैं, मैंने सोची चलो आप लोग के साथ शेयर कर देते। तो यहाँ पे मैं pink salt and black pepper powder डाली हूँ और कुछ भी नहीं। मुझे ज़्यादा चटपटा चीज़ पसंद नहीं है और मेरे स्टमक पर सूट भी नहीं करते, ये भी है। तो जी फिर मैं बैठ के अमरूद खा ली थी।
फिर मैं लंच की प्रिपेयर करने लगी। तो यहाँ पे ना आज मैं बनाने लगी पराठा। तो मैंने सोची वैसे कुछ खा नहीं पा रही है तो इसे पराठा बना के देते हैं। रोटी वो शौक़ से खा लेते हैं हमेशा ही। तो यहाँ पे मैं मैदा ली हूँ और थोड़ी सी सॉल्ट एंड अजवाइन थोड़ी सी हाथों में मसल के मैंने डाली और रिफाइन ऑयल डाली हूँ। तो थोड़ी थोड़ी पानी ऐड करके ना मैं एक मीडियम सी डो बना रही हूँ। ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं और ज़्यादा हार्ड भी नहीं। तो डो बनाने के बाद मैं थोड़ी सी हाथों में घी और लेके ना वो डो बना ली अच्छे से। और फिर मैं वेजेस भी कट कर ली। तो यहाँ पे मैं प्याज हरी मिर्च एंड कोरिएंडर लीव्स मतलब धनिया का पत्ती, थोड़ी सी जिंजर गार्लिक का पेस्ट और बेसिक जो मसाला है वही टर्मरिक पाउडर, सॉल्ट, ज़ीरा पाउडर एंड धनिया पाउडर और हाँ रेगुलर वाली रेड मिर्च पाउडर। तो स्टफिंग हमारा रेडी हो चुकी है और प्याज को थोड़ी हाथों की मदद से मसल ली ता, ताकि प्याज हमारा नरम हो जाए। और फिर मैं स्टफिंग डालने लगी। तो दो पेड़े बनाए मैंने, दो पराठा बनेगी। तो स्टफिंग अच्छे से डाल के ना मैं थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में डालती हूँ स्टफिंग ताकि पूरे जब पराठा खाए ना हर तरफ ही स्टफिंग मिले। थोड़ी सी डालने से क्या होता है, कुछ जगह पर मिलते हैं, कुछ जगह पर मिलते नहीं है, तो ऐसी होती है। तो जी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। आप लोग केचप के साथ खाओ या फिर रायते के साथ खाओ, अचार के साथ खाओ, कोई भी चीज़ के साथ खाओ ना, ऐसे खाली भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। जिन जिन लोग बनाते हो उन लोगों को पता है। और जितना ही बोलो पिज़्ज़ा बर्गर, बट पराठा पराठा ही होती है, बहुत टेस्टी बनती है। तो स्टफिंग डालने के बाद पराठा बेल बेलने के टाइम घबराना मत, स्टफिंग बाहर से थोड़ी बहुत निकल जाए तो कोई टेंशन नहीं है, ऐसे भी बहुत अच्छे से पराठा रेडी हो जाती है। तो पराठा आप लोग देख सकते हो माशाल्लाह से करक्सी पराठा हमारा कितने अच्छे से रेडी हो जा रही है और खाने में उतना ही टेस्टी लगेगी जितना दिखने में लग रही है अच्छी। तो जी आ, मैं किस चीज़ के साथ सर्व कर रही हूँ दिखाते हैं। तो यहाँ पे मैं शेज़वान सॉस एंड टमाटर सॉस ले रही हूँ, तो दोनों मिक्स करके, उसी को ऐसे पसंद है तो इसी वजह से।
मैं मिक्स करके इसके साथ ही सर्व कर रही हूँ। और ऊपर से बटर तो लाजमी डालनी है, नहीं तो वो मज़ा नहीं आती है। और बटर थोड़ी थोड़ी करके मेल्ट होने लगी है क्योंकि पराठा गर्म है ना, इसी वजह से। आप लोग घी भी डाल सकते हो, घी में ही बनाई हूँ तो इसी वजह से बटर डाली हूँ। वो अपना अपना चॉइस होती है। तो दो ही पराठे में वो जो बटर थी वो डिवाइड कर दी वसी ने। तो फिर वसी नाश्ता करने लगी और मैं बोल रही थी कि अंदर भी दिखाओ हमारे यूट्यूब फैमिली को। तो अंदर भी माशाल्लाह बहुत ही अच्छी से, अच्छे से बन गई थी। तो इसे देखें, इसकी कुछ चीज़ ना अंदर चली गई तो ये जान लगा के वो ढूँढने की कोशिश कर रही है बाहर लाने की। और थोड़ी सी वसी ने छोड़ दी क्योंकि बहुत हैवी थी, पर तो वन एंड हाफ़ खाई है और मैं एक बाइट टेस्ट कर रही हूँ क्योंकि बहुत मन कर रही थी। और मैं खाली खाई हूँ, केचप तो नहीं खा सकती हूँ और मैं मैदे की चीज़ नहीं खा सकती हूँ, इसी वजह से। तो मेरी वाली पराठा भी मैं कभी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी इंशाअल्लाह ताला। तो यही थी आज की ब्लॉग, अच्छी लगी हो तो अपना फीडबैक ज़रूर दे देना। मिलते हैं नेक्स्ट कोई ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए आप अपना रखिएगा खूब सारा ख्याल, दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। बाय, अल्लाह हाफिज़, थैंक यू फॉर वॉचिंग।